प्राचीन काल में योग को एक विधा के रूप में अनुभव, आत्मसात और अभिव्यक्त किया जाता था। इससे जुड़कर साधक योग को एक संपूर्ण जीवन विज्ञान के रूप में अनुभव करते थे। योग से जीवन में शारीरिक, प्राणिक, मानसिक, भावनात्मक तथा आध्यात्मिकता के आयामों का विकास और पोषण होता था। प्राचीन ऋषि मुनियों के अंतर्ज्ञान के आधार पर योग परंपरा में अनेक प्रमाणिक ग्रंथ और शास्त्र रचे गए, जिसका उपयोग साधकों ने अपनी समझ, ज्ञान, प्रज्ञा और आध्यात्मिक चेतना को विकसित करने के लिए किया। आज के युग में योग की विधियों एवं अभ्यासों को प्रमाणित करने के लिए अनेक नवीन वैज्ञानिक अनुसंधान हो रहे हैं।
हाँ ये योग क्लब हमारा 2002 से डॉक्टर कैलाश झा के द्वारा स्थापित किया हुआ सिंडिस कंपाउंड में प्रांगण में नियमित वर्षों से हो रहा है। योग से बहुत ज़्यादा प्रभाव होता है और बहुत लोग जुड़ रहे हैं। हम लोग इसका रजिस्ट्रेशन कराते हैं, उनके तकलीफ़ों को सुनते हैं, उसके बाद उनके निदान की हम लोग जाँच करते हैं। योग से पूरा शरीर स्वस्थ हो जाता है क्योंकि सांस की जो क्रिया चलती है उससे हमारा सारा सारा ऑर्गन्स मजबूत होता है और सारे विकार निकलते हैं। बहुत ऐसे मेंबर्स हमारे यहाँ हैं जिनको डायबिटीज़ था लेकिन छूट गया, लेकिन इसमें निष्ठा और ईमानदारी चाहिए, इसमें लापरवाही से नहीं होगा।
आज विश्व तथा हमारे समाज में बड़ी समस्या है कि व्यक्ति को संयमित और अनुशासित कैसे बनाया जाए। अगर शिक्षा यह कार्य कर सकती है तो शायद योग की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि शिक्षा का प्रयोजन सिर्फ बौद्धिक विकास ही नहीं बल्कि व्यक्तित्व के सभी पक्षों को रचनात्मक और सकारात्मक बनाना तथा प्रतिभा व मानवीय गुणों का विकास है। योग केवल शारीरिक क्रियाओं या ध्यान के अभ्यासों तक सीमित नहीं है, बल्कि यह लोगों को निरोग भी रखता है। भारत में योगाभ्यास की परंपरा लगभग पाँच हजार साल पुरानी है। योग को शरीर और आत्मा के बीच सामंजस्य का अद्भुत विज्ञान भी माना जाता है।
योग हमारे लिए नई पद्धति नहीं है। हमारे प्राचीन काल से ऋषि मुनि और अगर हम कहें तो हम भारतीय योग के शुरू से ही ये रहे हैं, वाहक रहे हैं। और अपने आप को अगर फिट रखना है, आज वर्तमान परिस्थिति में अगर हम बात करें, तब की बात अगर हम छोड़ भी दें, तब ऋषि मुनि हुआ करते थे। अगर वर्तमान परिस्थिति की बात करें तो जो हालत है, जो जीवन बन गया है, ऐसी स्थिति में अगर हम योग को अपने जीवन में नहीं अपनाएंगे तो फिर आप ना मानसिक तौर पर फिट रह पाएंगे ना शारीरिक तौर पर।
इस प्राचीन पद्धति के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से हर साल 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। इसकी शुरुआत वर्ष 2015 में हुई थी। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्ष 2014 में संयुक्त राष्ट्र महासभा को अपने संबोधन के दौरान कहा था कि 21 जून वह दिन है जब उत्तरी गोलार्ध में साल का सबसे लंबा दिन होता है और इस दिन सूर्य जल्दी उगता है और सबसे देर में सूर्यास्त होता है।
योग से फ़ायदा ये है कि हम स्वास्थ्य के प्रति आजकल का जो रहन सहन है, वह बिल्कुल पाश्चात्य संस्कृति की ओर जा रहा है, जिसके कारण हम लोगों का स्वास्थ्य जो है वह गिरता जा रहा है। तो हम आज योग दिवस के अवसर पर हम सभी लोगों को जागरूक करना चाहते हैं कि यदि हम अपने स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें तो निश्चित रूप से हमारा देश भी स्वस्थ रहेगा।
योग करने से लाभ यही है कि स्वास्थ्य ठीक रहता है। मुख्य लाभ यही है, शरीर तंदुरुस्त रहेगा, चुस्त रहेगा।
इसके अलावा भारत में 21 जून ग्रीष्मकालीन संक्रांति का दिन होता है। वहीं 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा कर दी। शुक्रवार को पाँचवें योग दिवस को लेकर देश समेत भागलपुर के लोगों में काफी उत्साह देखा गया। जिले भर में जगह जगह योग शिविर, योग प्रदर्शन एवं योग जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया।
एक एक दिन भी तीन सौ पैंसठों दिन हम लोग योग अभ्यास करते हैं और इससे जितने भी हमारे यहाँ अभ्यर्थी आ रहे हैं।
अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर एनसीसी ग्रुप मुख्यालय भागलपुर के तत्वाधान में सैंडिस मैदान में सुबह योगासन एवं प्राणायाम का कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें काफी संख्या में एनसीसी के कैडेट और अधिकारी शामिल हुए। योग गुरु रविंद्रनाथ तिवारी के निर्देशन में एनसीसी के कैडेटों ने योगाभ्यास किया। इस दौरान two Bihar girls battalion, four Bihar battalion और तेईस बिहार बटालियन के कैडेट उपस्थित रहे।
योग से तो सर बहुत लाभ है सर।
हम्म।
योग शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है और ये बहुत ही अच्छा है शरीर के लिए सर।
कौन कौन सी क्रिया करते हैं इसमें?
हम सर केवल एक ही आसन करते हैं सर, वज्रासन, बस।
हम्म। कितने दिनों से कर रहे हैं?
ये हम करीब सर साल भर से कर रहे हैं और हम अपने आप में परिवर्तन देखे हैं कि जैसे हम 20 साल के जवान थे, वैसा जोश ही है, वैसा फुर्ती है।
क्या?
योगाभ्यास में एनसीसी ग्रुप मुख्यालय भागलपुर के group commander brigadier RL Patro ने नियमित योग करने की बात कही। वहीं शहर के कई योग संस्था की ओर से योग शिविर भी लगाया गया। सिल्क टीवी से सैयद इनामुद्दीन की रिपोर्ट।